हलो मेरा नाम दीपक केड़कर है मैं सेकेटरिस्ट हूँ सेक्सवलाजिस्ट हूँ हिप्नो थेरेपिस्ट एनलपी ट्रेनर और कोच हूँ आज मैं आपको बताने वाला हूँ दाइबेटिस्ट मेलाइटस अतलग शुगर की बिमारी मदु में और नपून सकत्व प्साइकोजिनिक इम्पोर्टंस या इम्पोर्टंस कहें कि लेंग एक सम्वन करना उसमें टिक कर रहना और वो पावरफुल ही करना जिनको जिनको डा मेरे बास में 40 साल के उमर के बाद में आते हैं कि लेंगिक शुप मिलता नहीं है या हमारे शिस्थन चैर्म इरेक्षन ने होता है टेंशन ने आता शिस्थन म में या इम्पोर्टंस है लेंगिक समझ्या है इस प्हून में उनको बलता हूँ कि पहले हम आपके बढ़ने का शुगर चेक करो, होता क्या है कि लोगों को मालूम ही नहीं रहता कि अपने को डाइबिटीस है, खुन में शक्कर बढ़ते जाती है, 200, 200, 300, 300, 300, मालूम ही नहीं है, उसके अलग-अलग लक्षन को धिरी-धिरे बढ़ते करके लक्षन मालूम नहीं पढ़ते हैं, और वो जो खुन में बढ़ते जाती है, शुगर की मातरा, मतलब diabetes होते रहता है, ब्लड शुगर बढ़ते रहती है, तो उसका असर, जो हमारी blood весles से, मतलब रखता वाहीं नहीं, जो है, खुन वाहीं नहीं, जिसमें सब्लकों बहता है, उसके उपर होता है, उसका अंदर का अस्तर जो और इदे खूंगता सप्लाय कम हो गया, तो फिर शिसमें में टेंशन, इरेक्शन नहीं आ, तो कभी सारे लोक जब आते हैं तो उनको बलते हैं पहले ब्लड शुगर टेस्ट करो, और वो शुगर अधी टेस्ट करते हैं तो उसमें इले डाइबटेस निकलते हैं तो पहले वो ब्लड वेसल जो है, रक्तवाइन ही जो है, खूंग इसमें से भैता है, यदि वो छोटी हो गई है, उसका अकार जो है, वो छोटा हो गया है, तभी उसको बढ़ा करने के लिए तो ऐसा कोई सम्मों नहीं है, तो फिर दवाई दो, दवाई से खूं जब अंदर जाएंगा, ढ़ा शिसन में जब खूं जाता है, दो इरेक्शन गोटा है, ये शिसन का इरेक्शन, वो कम से कम, देरसो से धाईसो मिलीलिटर खूं शिसन में अंदर जाता है, और उसकी वज़े से टेंशन आता है, अब जब aquí ER कोट हो गई है, तो उतना खूं अंदर जाएगा, नहीं ह तो उसमें उसमें होता नहीं है, तो जो दवाई यह है, मेडिसिन से, वो खुल उतना अंदर जाएगा, उसकी वेवस्ता हो जाती है, और उससे ए्रेक्शन आजहे है, वो काफी समय तक बना रहता है, और उसके होजासी वो लेंगिक संबंद रस्तापीग कर सकते हैं, तो सभी लोगों ने देखना है कि चालीस साल की उमर में यह पहली बार ऐसा कोई प्राबलेम आता है लेंगी समस्थ से आती है तो पहले खुन पासना जरूरी है शुगर कितनी बड़ी हुई है तो यह यह आप करते हो तो आपका जो शेक्शल प्राबलेम है शेक्स की बिमारी अपन सकते है वो ठीक हो सकता है आप दवाई लेलो अच्छा हो जाएंगे और आपका लेंगी जीवन पर अच्छा हो सकता है थैंक्टू बेरिमच आपको एच्छा लागा तो शेर करो हमारे जाने को सब्सक्राइब करो आपको कभी सारे वीडियो मिलते रहेंगे बाया दो बाया उझा है है कर दो